कहते हैं Manish kashyap बाहर निकलेंगे तो क्या पहले जैसा रंग रूप में रहेंगे या फिर कई लोग कह रहे हैं कि अब जो है वो नॉर्मल हो जाएँगे?
अरे कौन कहता है जी? Manish kashyap कौन कहता है? वो दहाड़ेगा, शेर का बच्चा है वो। वो देश का आम जनता का, गरीबों का आवाज है वो। वो दहाड़ेगा, छोड़ेगा नहीं किसी को। मनीष जी का जश्न पूरा धूमधाम से होगा और मनीष जी के साथ पूरे देश का जनता खड़ा है। मैं तो मनीष जी को कहता हूं कि आप भारतीय जनता पार्टी में आइए, आपका स्वागत है। और ये चाचा भतीजा वाला जो सरकार चल रहा है, इसको उठा के फेंकने का काम कीजिए, हम लोग का सहयोग रहेगा, डंके के चोट पे सहयोग रहेगा। ये आप देखते हैं ना कि लोहा में जितना आप चोट मारिए लोहा उतना मजबूत होता है। तो वही Manish kashyap लोहा है, तो लोहे में आप मारिए ना जी, वो तो आप पीट पीट करके उसका शरीर और चौड़ा हो गया है। चाचा और भतीजा को जो है ना अब पहुंचा देगा जगह पे। खाली पेट और खाली बंदूक जंग नहीं जीती जाती है, उसे भोजन का भी जरूरत होता है। तो एक रसोईया का भी एक युद्ध में बहुत बड़ा योगदान होता है। इसीलिए ऐसे लोगों पर मुझे शर्म आता है कि इस तरह का बात Manish kashyap जी के पिताजी के बारे में कहते हैं। आप जो इस तरह सरकार चला रहे हैं पूरे बिहार में, जो गुंडा राज चल रहा है, जंगल राज चल रहा है, ये पूरे देश का जनता, पूरे बिहार राज्य का जनता जान चुका है। तो ये तेजस्वी यादव जी को अब ऐसा झटका लगेगा कि ये अब पूरे बिहार में नहीं, ये हमको लगता है कि बिहार का कोई नदी में इसको लगेगा पटका।
नमस्कार, आप देख रहे हैं EXPRESS NEWS में आपके साथ आशुतोष आनंद। जब से Manish kashyap के छूटने की बातें जो है सामने आ रही है, तमाम उनके प्रशंसक जो है वो खुश है। पूरा Bihar, Jharkhand और पूरा देश में जो है उनके प्रशंसक जो है जहां जहां है वो उनमें जो है खुशी की लहर दौड़ पड़ी है। और बता दें कि Manish kashyap जो है अब कभी भी जेल से रिहा हो सकते हैं। एनएसए जो उन पर लगा था वो हट चुका है और जो जितने केस चल रहे थे उन्हें अब बेल मिल चुका है। तो कभी भी जो है Manish kashyap की रिहाई हो सकती है, हो सकता है आज रिहाई हो जाए या फिर कल हो जाए। हमारे साथ Manish kashyap के एक समर्थक है, इनसे जानते हैं कैसा लग रहा है।
देखिए, Manish kashyap को तो छूटना ही था, क्योंकि एनएसए, एनएसए जो आज के एनएसए तो कोर्ट ने रद्द कर दिया, आज Manish kashyap जी रिहा होंगे। तो ये पलटू राम चाचा जो नीतीश कुमार जी हैं और ये रंगरसिया सरकार तेजस्वी जी है, मैं इन लोगों को कहना चाहूंगा कि जो आप लोग जो एनएसए एनएसए कर रहे थे, क्या हो गया? आज दूध का दूध पानी का पानी हो गया। पूरे देश का जनता और राज्य का जनता आज जान रहा है कि क्या होना था नहीं होना था। आप, आप जो इस तरह सरकार चला रहे हैं पूरे बिहार में, जो गुंडा राज चल रहा है, जंगल राज चल रहा है।
ये पूरे देश का जनता, पूरे बिहार राज्य का जनता जान चुका है। तो ये तेजस्वी यादव जी को अब ऐसा झटका लगेगा कि ये अब पूरे बिहार में नहीं, ये हमको लगता है कि बिहार का कोई नदी में इसको लगेगा पटका।
एक बात सामने आ रही है कि जब क्या कहते हैं, Manish kashyap बाहर निकलेंगे तो क्या पहले जैसा रंग रूप में रहेंगे या फिर कई लोग कह रहे हैं कि अब जो है वो नॉर्मल हो जाएँगे?
अरे कौन कहता है जी, Manish kashyap कौन कहता है? वो दहाड़ेगा, शेर का बच्चा है वो, वो देश का आम जनता का, गरीबों का आवाज है वो, वो दहाड़ेगा, छोड़ेगा नहीं किसी को। मैं तो मनीष जी को कहता हूं कि आप भारतीय जनता पार्टी में आइए, आपका स्वागत है। और ये चाचा भतीजा वाला जो सरकार चल रहा है, इसको उठा के फेंकने का काम कीजिए, हम लोग का सहयोग रहेगा, डंके के चोट पे सहयोग रहेगा, ये नहीं कि मुंह पे पॉलिश मारने वाली बात रहेगा चाचा और भतीजा के तरह।
नौ महीना जेल में वो रहे, अब रिहाई होने वाली, हो सकता है कि आज उनकी रिहाई हो जाए, कल हो जाए, या फिर अब क्रिसमस की छुट्टी होगी तो बाद में होगा। मतलब अब <coughs> जो है रिहाई तय हो चुका है कि तमाम मामलाओं पर जो है उन पर बेल मिल चुका है। तो क्या पूरा Bihar Jharkhand में किस तरीके का जश्न होगा?
देखिए, जश्न तो इसीलिए होगा क्योंकि मनीष जी एक ईमानदार व्यक्ति है और आप देख सकते हैं, आप भी एक पत्रकार हैं और मैं EXPRESS NEWS को खास करके मैं धन्यवाद देना चाहता हूं क्योंकि इन्होंने पूरे देश में एक सही न्यूज दिखाने का कार्य किया है। तो आप भी जान रहे हैं पत्रकार महोदय कि क्या चल रहा है। मनीष जी का जश्न पूरा धूमधाम से होगा और मनीष जी के साथ पूरे देश का जनता खड़ा है।
कई मीडिया बंधु ये भी कहते हैं कि वो जो है अपनी सीमाओं को जो है वो लांग देते थे, जिसके कारण की ये स्थिति उनको झेलनी पड़ी।
देखिए, देश में कई प्रकार के लोग हैं, कई असामाजिक तत्व भी हैं। तो जैसे कि कहीं का कोई विधायक बनता है, कोई मुखिया बनता है, तो जो जीतता है उसको 60 वोट मिलता है या 51 वोट मिलता है, हारने वाले को 49 वोट मिलता है। तो देखिए, कई लोग उसके समर्थक मिले गए तो कई लोग नहीं मिलेंगे जिनको अच्छा नहीं लगता है। जो चाचा और भतीजा के समर्थक है वो तो उनका समर्थन नहीं ना करेंगे, तो वही लोग बोलते होंगे उनके खिलाफ में जो चाचा और भतीजा के समर्थक हैं।
क्या फिर से वो आम लोगों की आवाज उसी तरीके से बनेंगे जैसे पहले बनते?
बिल्कुल बनेंगे, बिल्कुल बनेंगे और दहाड़ेंगे मनीष जी पूरे बिहार में। वो बिहार का नया चेहरा बनने वाला है, नया इतिहास बनने वाला है। मैं आज आप लोगों को ऐलान करता हूं, मैं तो कहता हूं मनीष जी को कि अब आइए भारतीय जनता पार्टी में आपका स्वागत है और आके दहाड़िए, दहाड़ दीजिए इन लोगों को।
क्या कई लोग कह रहे हैं कि तेजस्वी यादव <laughs> और नीतीश कुमार को जो है खुलेआम फिर से वो चैलेंज करेंगे, मुख्यमंत्री के दावेदार बनेंगे। तो क्या लगता है कि अब जिस तरीके से नौ महीना जेल में रहे, अब उस तरीके से दहाड़ना संभव हो पाएगा?
बिल्कुल होगा।
आप देखते हैं ना कि लोहा में जितना आप चोट मारिए, लोहा उतना मज़बूत होता है। तो वही Manish Kashyap लोहा है। तो लोहे में आप मारिए ना जी, वो तो अब पीट पीट करके उसका शरीर और चौड़ा हो गया है। चाचा और भतीजा को जो है ना, अब पहुँचा देगा जगह पे, चिंता मत कीजिए, समय आ गया है।
Manish Kashyap रिहा हो जाते तो क्या करेंगे?
हम लोग सबसे पहले हम लोग एक दूसरे को मिठाई खिलाएँगे कि ईमानदार का बेटा बाहर निकल निकल गया। और हम लोग चाहेंगे कि मनीष जी भारतीय जनता पार्टी में आए और हम लोग मिल करके चाचा और भतीजा को उखाड़ने का काम करेंगे।
अगर भारतीय जनता पार्टी में वो नहीं आते,
कोई बात नहीं, वो एक ईमानदार लड़का है, उनका जो चलेगा संघर्ष हम लोगों को अच्छा लगेगा, जो हम लोग का पार्टी का आलाकमान का जो फैसला आएगा उस पर हम लोग चलेंगे।
कई लोग ऐसे भी थे जिन्होंने कहा था कि मनीष Manish Kashyap कहते हैं कि हमारे पिताजी जो है फौजी है फौजी है, लेकिन उनके पिताजी जो है फौजी में एक रसोईया का काम करते हैं। इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, ऐसे लोगों पे तो हमको शर्म आना चाहिए। जितने भी नौजवान, जितने भी सिपाही युद्ध में लड़ते हैं, एक रसोईया का भी बहुत बड़ा भूमिका होता है। क्या रसोईया शहीद नहीं होते हैं उस युद्ध में? ऐसे बहुत लोग हुए हैं। तो इसीलिए वैसे लोगों पे मुझे शर्म आना चाहिए। मैं बता देना चाहता हूं आप सभी को, जो Manish Kashyap जी के पिताजी पर सवाल उठाते हैं, मैं डंके के चोट पर कहना चाहता हूं कि ऐसे लोगों का भी बहुत बड़ा भूमिका होता है जो खाना खिलाते हैं आर्मी को, बीएसएफ को। कभी-कभी देखते होंगे कि आप नाई भी, रसोईया भी शहीद होते हैं। तो ये तो बोलने वाला का क्या कीजिएगा। खाली पेट और खाली बंदूक जंग नहीं जीती जाती है, उसे भोजन का भी जरूरत होता है। तो एक रसोईया का भी एक युद्ध में बहुत बड़ा योगदान होता है। इसीलिए ऐसे लोगों पर मुझे शर्म आता है कि इस तरह का बात Manish Kashyap जी के पिताजी के बारे में कहते हैं।
अब कभी भी रिहा हो सकता है और Manish Kashyap जो है वो जेल से बाहर आ सकते हैं। ऐसे प्रशंसक हैं और उनके सपोर्टर है जो काफी सपोर्ट करते हैं। और <coughs> Manish Kashyap आज के डेट में इस तरीके से नौ महीना वो जेल में अब वो अब निकलेंगे, प्रतिक्रिया उनकी होती है, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल बने रहे हमारे साथ, ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें।